नमस्कार आप लोगो मेरी यूट्यूब चनल पर स्वागा था तो आपको इस वीडियो में करेंट फियर के बारें मैं बता रहा हूं करेंट फियर का कुष्चन तो चली करेंट फियर का कोईश्चन शुरू करते हैं तो आप लोगो में चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल अकंद दबा लिजिएगा तो चलिए question शुरू कर रहे है Unicef India का Youth Advocate किसे नियुक्त क्या गया Option A है नाहीद Option B है सुनिल से है Option C है मोहमद सोहल Option D है आरटी दत्ता तो इसका answer होगा आपको A. नाहीद अफरिन Unicef India का Youth Advocate किसे नियुक्त क्या गया है UPC के चेयर्में किसे नियुक्त क्या गया है Option A है щоб गोपाल मिना Option B है राज सिंग Option C है अरबिन शक्सेन Option D है अमरेन्दर सक्सेन तो UPC के चेयर्में किसे नियुक्त क्या गया है आपके सामने चार अपसन Сली में से जोन सही है तो आप लोग बताइए जो नहीं जानते हैं मैं इसको बता रहा हूँ तो इसमें आपका option सही होगा C. Arvind Saxena तो UPSC के चेर्मन किसे निक्त क्या गया है Arvind Saxena को तो फिर next question Question है केंदर सरकार ने कौन सी कलास के बच्चे को home work देने पर रोक लगा दी है आपका option A. पाली और दुसरी कलास option B. पांचमी कलास तक option C. पाली से तिसरी कलास option D. पाली कलास तो आपके सामने ये चार ओप्शन है इनमें से एक option सही है तो केंदर सरकार ने कौन सी कलास के बच्चे को home work देने पर रोक लगा दी है किस देश ने दुनिया की पाली हैड्रोजन इंधन वाली ट्रेन का सफल पर सिक्षन किया है तो option A. फ्रांस option B. अमिर्का option C. जर्मनी option D. चीन तो क्वेस्चन आपका है किस देश ने दुनिया की पाली हैड्रोजन इंधन वाली ट्रेन का सफल पर सिक्षन किया है तो उप्षन ए फ्रांस उप्षन बी अमिर्का उप्षन सी जर्मनी उप्षन डी चीन तो इसमें आपका उप्षन ए सही होगा फ्रांस Qwestion है हाल ही में किसे राष्टिय महला आयोग की अध्यक्ष की रूप में निट्र किया गिया है C में पुणम में गवाल D में रेखा सर्मा तापका option सही होगा D रेखा सर्मा महला योग का अधियक्ष न्यूक्त किया गया है Question 1 किस टीम ने महला T20 वीज कप 2018 का किताब जीता है Option 1 ये भरत, Option B England, Option C Australia, Option D सिरलंका Question 1 किस टीम ने महला T20, वीज कप 2018 किताब जीता है Option A भरत, Option B England, Option C Australia, Option D सिरलंका जो जानते हैं ठीम जो ने जानते हैं मैं इसको इसका अंसर बता रहा हूँ तो इसमें उसका सेंसर होगा है C Australia, तो अस्टेलिया T20 2018 का किताब जीता है, बिज कप का Question 1 होकी इंडिया के नए अधियक्स के रूप में नियुक्त किये गए है Option A है तिरिपाल सिंग, Option B है जाए अस्वीन, Option C है मुस्ताक अहमद, Option D है गुरूराम सिन्ना Question है होकी इंडिया के नए अधियक्स के रूप में नियुक्त किये गए है Option A है तिरिपाल सिंग, Option D है जाए अस्वीन, Option C है मुस्ताक अहमद, Option D है गुरूराम तो इसमें आपका Option C सही होगा मुस्ताक अहमद आप लोग मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा, बेल आइकन दबा लिजेगा और इस वीडियो को लाइक कीजेगा, जहां कोई डाउट हो तो आप लोग कोमेंट जरूर कीजेगा तो फिर नेक्स्ट क्वेस्चन बता रहा हैं आप लोग को क्वेस्चन है किस खिलारी ने 8.2.0 मेटर की छलांग लगा कर लंबी कुद में राष्टिया रिकाउट बनाया है ये में ससी कांत, बी में मुरली, सिरी संकर, सी में सुदर्शन, जोसी, डी में दुर्गेश गुपता क्वेश्चन है किस खिलारी ने 8.2.0 मीटर की छलांग लगा कर लंबी कुदमी राष्टे रिकाउड बनाया है तो आपके सामने ओप्षन यह है ससी कांत ओप्षन भी है मुरली सिरी संकर ओप्षन सिये सुधरसन जोसी ओप्षन डी है दुरगेश गुपता इसमें आपका ओप्षन बी सही होगा मुरली सिरी संकर किस खिलारी ने 8.2.0 मीटर की छलांग लगा कर लंबी कुदमी राष्टे रिकाउड बनाया है मुरली सिरी संकर ने तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन प्यम मुदी ने सिक्कीम के पहले एरपोर्ट का उदगाटन के आया बहरत का कौन सा एरपोर्ट है औप्षन ए है 110 बी है 100 बाप्षन C है 115 औप्षन D है 120 तो आपका इसमें औप्षन जो सही होगा जो जानते हैं जवाब देएगा जो ने जानते हैं उसको मैं बता रहा option A है एक सा 10 मा, option B है स्वामा, option C है एक सा 15 मा, option D है एक सा 20 मा, इसमें आपका option B होगा स्वामा, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, बैल आकान दबा लिजिए, जिससे कि मेरा टेक्निकल, ITI, Current Appear का वीडियो आप लोग तक सबसे पहले पहुंचते रहे, तो वीडियो देखने के लिए आप लोग को धन्यवाद, फिर मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो म आप लोग को